हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको आपके अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे बिटकॉइन के बारे में, साथ ही में हम यहाँ पर बात करेंगे मार्केट के अंदर जो भी अभी इस टाइम पे वॉलेटिलिटी देखने को मिल रहा है। तो इस वॉलेटिलिटी के बारे में हमने यहाँ पर मॉर्निंग के अपडेट के अंदर भी डिटेल्स में डिस्कस किया था कि मार्केट के अंदर आपको एक वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा। तो एक्जैक्टली अभी इस टाइम पे क्या चल रहा है, क्या हो सकता है आने वाले टाइम में, इसके ऊपर भी पूरा डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट यही रहेगा कि आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक जरूर से देख सकते हो। बाकी अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट करो, मेक श्योर अपने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया, वहां से जाकर आप जरूर से ज्वाइन भी कर सकते हो। इस टाइम पे देखोगे तो यहाँ पर इन्फ्लेशन का जो डाटा है वो ऑलरेडी निकल के आ चुका है यूएसए के लिए। तो लास्ट मंथ के अंदर हमें यूएसए का इन्फ्लेशन थोड़ा हाई देखने को मिल रहा था। तो अभी इस टाइम पे देखोगे तो यहाँ पर the consumer price index है क्लाइम्ड 8.5% इन जुलाई। तो जुलाई के अंदर हमें जो है 8.5% देखने को मिला है। तो जिसके ऊपर मैंने यहाँ पर आफ्टरनून के वीडियो के अंदर डिस्कस किया था कि अगर 8.5 निकल के आता है तो हमें मार्केट के अंदर एक अच्छा खासा अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो एक्जैक्टली सेम चीज जो है हमें यहाँ पर अभी इस टाइम पे मार्केट के अंदर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो I guess आप यहाँ पर टेलीग्राम चैनल के अंदर भी हो, टेलीग्राम चैनल के अंदर भी मैंने आपको बता दिया था कि एक्चुअली यहाँ पर कितना राइज हो रहा है। तो उसके ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हो कि उसके बाद हमें मार्केट के अंदर भी एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला है। तो चलिए यहाँ पर हम डिटेल्स में बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर चलते हैं और वहां पर डिटेल्स में डिस्कस करते हैं कि एक्जैक्टली बिटकॉइन के प्राइस के लिए हमें नेक्स्ट मूव कौन से लेवल तक देखने को मिल सकता है। तो बिटकॉइन के अब इस टाइम पे प्राइस को देखो तो बिटकॉइन का प्राइस अभी इस टाइम पे हमें देखने को मिल रहा है समवेयर अराउंड 24,000 के आसपास, और बिटकॉइन ने फाइनली 24,000 वाला जो जोन है उसी जोन को ब्रेक कर दिया। और अभी इस टाइम पे बिटकॉइन के प्राइस हमें इसी जोन के आसपास जो है यहाँ पर एज ए रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पर पहले ही हमें इस जोन से बिटकॉइन के प्राइस के अंदर एक रेजिस्टेंस देखने को मिला था 24,062 के आसपास। तो यहाँ पर फिर से इसी जोन से हमें बिटकॉइन के प्राइस के अंदर एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है कि बिटकॉइन 24,184 वाला जो जोन है इस जोन को ब्रेक कर ले। ये जोन अगर बिटकॉइन एक बार ब्रेक कर लेता है, लेट सपोज कि बिटकॉइन ने इसी जोन को ब्रेक किया, ठीक है, तो ये जो जोन है ये जोन अगर बिटकॉइन एक बार ब्रेक करेगा तो उसके बाद हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा। लाइक बिटकॉइन के प्राइस जो है हमें 25,000 यूएस डॉलर के आसपास इजीली देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो बिटकॉइन का प्राइस अगर 25,000 यूएस डॉलर के आसपास हमें देखने को मिलता है तो अलॉन्ग विद that हमें बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर भी एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड आफ्टर दैट क्या होगा कि अगर आप देखोगे तो ये जो जोन है इसी जोन के आसपास आपको यहाँ पर बहुत ज्यादा सेलिंग प्रेशर भी देखने को मिलेगा। लेट सपोज कि जिस बंदे ने यहाँ पर अपना बाइंग किया होगा, ठीक है, तो लेट सपोज यहाँ पर किसी भी बंदे ने यहाँ पर बाई किया होगा तो अब इस टाइम पे वो भी यही सोचेगा कि 24,100 के आसपास यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है तो यहीं पे हम सेल कर देते हैं। तो यहाँ पर सेलिंग प्रेशर तो आपको देखने को मिलेगा ही। और एक ही बारी में ये जो कैंडल है ये कैंडल इस जोन को ब्रेक नहीं कर पाया, दैट मीन्स कि यहाँ से हमें जो है एक बार रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। हो सकता है कि यहाँ पर हमें मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस देखने को मिले एंड आफ्टर दैट ये जो जोन है ये जोन ब्रेक हो जाए, ठीक है। ये जोन ब्रेक होने के लिए हमें काइंड ऑफ कुछ इस तरीके से जो है मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर हिट करना पड़ेगा इसी जोन को। उसके बाद जो है ये जो जोन है ये जोन इजीली ब्रेक हो सकता है, ठीक है। तो I guess आपको यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में समझ में आ रहा होगा कि एक्जैक्टली बिटकॉइन के प्राइस के अंदर क्या हो सकता है। तो अभी इस टाइम पे इंपॉर्टेंट यही होगा कि अभी इस टाइम पे ये जो जोन है इस जोन के ऊपर आपको देखना है अगर ये जोन ब्रेक होता है उसके ऊपर अपना सपोर्ट देखने को मिलता है तो हम जरूर से यहाँ पर एंट्री बना सकते हैं ऑल्ट्स के अंदर, और यहाँ से हम एक्सपेक्ट यही कर सकते हैं कि बिटकॉइन के प्राइस 25,000 यूएस डॉलर के आसपास भी हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। आई गेस आपको यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में डिटेल्स में समझ में आ गया होगा कि एक्जैक्टली बिटकॉइन के प्राइस के अंदर क्या हो सकता है। मैंने यहाँ पर वन आवर का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है, तो आप यहाँ पर बिगर टाइम फ्रेम के अंदर देखोगे, लाइक अगर हमें यहाँ पर वन डे के चार्ट के अंदर अगर आप देखते हो तो वन डे के चार्ट के अंदर भी आपको कुछ इस तरीके का जो है बिटकॉइन के प्राइस देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर मैंने ये जो जोन था इस जोन के ऊपर पहले भी आप लोगों के साथ डिस्कस भी किया था, जहाँ पर मैंने आपको बोला था कि यहाँ से ये जो जोन है इसी जोन के आसपास हमें बिटकॉइन के प्राइस इजीली देखने को मिलेगा। तो अभी देखोगे तो बिटकॉइन के प्राइस हमें यहाँ पर ये जो जोन है इसी जोन के आसपास देखने को मिल रहा था, और यहाँ पर बिटकॉइन ने सपोर्ट एक्जैक्टली उसी पॉइंट के ऊपर लिया था जो हमने ऑलरेडी डिस्कस भी करके रखा हुआ था 22,800 के आसपास। बहुत सारे लोगों का ये भी आता है मैसेज यार कि आप हमेशा यही बोलते हो कि आपने बोला था आपने बोला था, वीडियोस को पूरा देखते नहीं हो, फिर आके जो है आप लोग यहाँ पर ऐसे ही कमेंट करते रहते हो। तो वीडियोस को प्रीवियस वीडियोस को आप जाके जरूर से एक बार उठा के देख लेना कि मैंने यहाँ पर इवनिंग के अंदर जो भी मैंने आपको बोला था आफ्टरनून के वीडियो के अंदर, सॉरी, तो उस वीडियो के अंदर जो भी बोला था वही चीज़ें एक्जैक्टली अभी इस टाइम पे आपको मार्केट के अंदर भी देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं अभी इस टाइम पे इथेरियम के बारे में। तो इथेरियम को लेकर अभी इस टाइम पे आपको बहुत ज्यादा हाई पे देखने को मिला था, और जो कि मैंने यहाँ पर लास्ट वीडियो के अंदर भी आप लोगों के साथ डिस्कस किया था इथेरियम के बारे में कि इथेरियम के प्राइस के अंदर क्या हो सकता है। तो अब इस टाइम पे देखोगे तो यहाँ पर मैं इथेरियम को ले लेता हूँ। तो इथेरियम के प्राइस के अंदर भी हमें एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिला है। मैंने वन डे का चार्ट इथेरियम का लेकर रखा हुआ है, और ये जो भी ड्रॉइंग आप देख रहे हो तो वही यहाँ पर लास्ट वीडियो के अंदर जो भी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था वही हमें देखने को मिल रहा है। तो इथेरियम के लिए हमने यहाँ पर सपोर्ट यहाँ पर डिस्क्राइब किया था जो भी जो कि यहाँ पर था सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास, सिक्सटीन हंड्रेड यूएस डॉलर के आसपास। तो यहाँ से हमें प्राइस के अंदर अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला, लाइक हमें प्राइस अभी इस टाइम पे एटीन, 1834 के आसपास देखने को मिल रहा है, ठीक है। उससे पहले हमें इथेरियम के प्राइस आज के दिन में ही टेन अगस्त में हमें 1681 के आसपास देखने को मिल रहा था। तो यहाँ से हमें प्राइस के अंदर थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट भी देखने को मिला है। तो इथेरियम का जो नेक्स्ट प्राइस के लिए मूवमेंट होगा वो होगा 1930 एंड आफ्टर दैट हमें इथेरियम के प्राइस जो है 2000 यूएस डॉलर के आसपास भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर अगर अभी इस टाइम पे देखोगे ना तो यहाँ पर भी आपको कुछ ड्रॉइंग्स भी देखने को मिल जाएंगे। 1745 यहाँ पर मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ था, तो मैंने यहाँ पर लास्ट जो आपको टारगेट दिया था वो 1745 के ऊपर दिया था। तो अब इस टाइम पे देखोगे तो एक्जैक्टली इथेरियम के अंदर हमें वही देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इथेरियम के अंदर अगर आपने एंट्री ले लिया या फिर अभी इस टाइम पे एंट्री लेना चाहते हो, अभी एंट्री लेके कोई भी फायदा नहीं होगा टू बी ऑनेस्ट। अभी एंट्री लोगे तो यहाँ पर रिस्क थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तो अब इस टाइम पे आप थोड़ा वेट कर सकते हो। प्राइस यहाँ पर बहुत ज्यादा ऊपर गया है, इट मीन्स यहाँ से हमें प्राइस के अंदर थोड़ा रिटेस्ट देखने को मिलेगा, लाइक हमें इथेरियम के प्राइस फिर से इसी जोन के आसपास देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो 1600 1500 के आसपास अगर आपको इथेरियम देखने को मिलता है तो फिर आप जरूर से इथेरियम को भी ग्रैब कर सकते हो, ठीक है। आई गेस आपको यहाँ पर इथेरियम के बारे में डिटेल्स में समझ में आ गया होगा। तो अभी बात कर लेते हैं यहाँ पर नेक्स्ट जो हमारा ALTCOIN है उसके बारे में। तो यहाँ पर बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट ALTCOIN है उसके बारे में। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर पोलकाडोट के बारे में। तो पोलकाडोट के प्राइस को देखो तो पोलकाडोट के प्राइस के अंदर भी हर एक ऑल्ट के अंदर भी हमें अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला है जब से सीपीआई डाटा हमें देखने को मिला है।
तो अब इस टाइम पे पोलकाडॉट का प्राइस हमें देखने को मिल रहा है समवेयर अराउंड eight point nine point two eight के आसपास और पोलकाडॉट का price somewhere around eight point seven six के आसपास हमें देखने को मिला था। और इसी जोन से हमें जो है पोलकाडॉट के प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट भी देखने को मिला। तो क्या यहाँ से पोलकाडॉट के प्राइस के अंदर हमें और भी अपवर्ड दे, मूवमेंट देखने को मिलेगा या फिर पोलकाडॉट के अंदर हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा? तो टू बी ऑनेस्ट अगर आप देखोगे तो पोलकाडॉट के अंदर मेरे हिसाब से पोलकाडॉट का प्राइस आपको 9.43 वाला ये जो ट्रेंड लाइन है इस ट्रेंड लाइन के आसपास आपको पोलकाडॉट का प्राइस देखने को मिल सकता है। एंड आफ्टर that मैं यहाँ पर क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बिटकॉइन के प्राइस अगर ट्वेंटी फोर थाउजेंड वाला जो जोन है उस जोन को ब्रेक कर ले तो पोलकाडॉट का प्राइस जो हमें समवेयर अराउंड टेन डॉलर के आसपास देखने को मिल सकता है। अभी इस टाइम पे बिटकॉइन के अंदर जो भी हो रहा है इसको लेकर आप ऐसा बिल्कुल भी मत सोचो कि यहाँ पर बुल रैली स्टार्ट हो चुका है और आप यहाँ पर किसी भी कॉइन के अंदर अंधाधुन एंट्री लगाओगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बुल रैली अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। अभी यहाँ पर नॉर्मल ऐसे जो बियार मार्केट है, बियार मार्केट्स के अंदर जो भी हमें मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं वही अभी इस टाइम पे देखने को मिला। और जो भी बिटकॉइन के प्राइस के अंदर इंक्रीमेंट देखने को मिला है वो एक फोमो था, उस फोमो के चलते हुए हमें प्राइस के अंदर थोड़ा इंक्रीमेंट देखने को मिला, बाकी और भी कुछ ऐसा नहीं है। अगर आप यहाँ पर ऐसे सोच रहे हो कि ऑलरेडी यहाँ पर जो है अप ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है, ऐसा अभी इस टाइम पे बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं हमारा जो नेक्स्ट ALTCOIN है उसके बारे में। तो पोलकाडॉट के लिए मैं आपको यही बोलूंगा कि मैं हमेशा यही बोलता हूँ कि लास्ट वीडियो के अंदर भी मैंने आपको अपडेट किया था पोलकाडॉट के ऊपर। तो पोलकाडॉट के लिए यही रहेगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो पोलकाडॉट के अंदर तो जरूर से आप इन्वेस्ट जरूर से कर सकते हो। बाकी अगर आप शॉर्टर टाइम फ्रेम के लिए देख रहे हो तो मेरे हिसाब से अभी इस टाइम पे आपको इन्वेस्ट नहीं करनी चाहिए, क्योंकि प्राइस यहाँ से रिटेस्ट हो सकती है और प्राइस यहाँ पर रिटेस्ट करने के बाद हमें प्राइस के अंदर थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट भी देखने को मिल सकता है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट ALTCOIN है उसके बारे में। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एक्सआरपी के बारे में। तो एक्सआरपी के प्राइस को देखो तो एक्सआरपी के अंदर भी हमें एक अच्छा खासा अप ट्रेंड देखने को मिला था। लाइक एक्सआरपी का प्राइस भी हमें अभी इस टाइम पे zero point three seven six four के आसपास देखने को मिल रहा है। तो एक्सआरपी जैसे यहाँ पर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग ऑल्ट्स अभी इस टाइम पे इतना ज्यादा नीचे हमें देखने को मिल रहे थे, तो यहाँ से प्राइस के अंदर थोड़ा हमें अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पर अभी इस टाइम पे फिर से प्राइस के अंदर हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो ऑलरेडी अगर आप प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को आप जरूर से बुक कर लेना। बाकी अगर आप एंट्री लेने का सोच रहे हो तो अभी इस टाइम पे एंट्री बिल्कुल भी नहीं बनती है। आप एंट्री लेना चाहते हो तो फिर आपको जब प्राइस यहाँ पर समवेयर अराउंड zero point three six के आसपास देखने को मिले तब यहाँ पर जो है आप स्मॉल अमाउंट में अपना एंट्री जरूर से बना सकते हो। जितने भी लोगों ने यहाँ पर जो है पोलकाडॉट हो या फिर एक्सआरपी के अंदर ऑलरेडी एंट्री बना के रखा हुआ है, बहुत ज्यादा ऊपर अगर आपने ऑलरेडी एंट्री बना के रखा हुआ है तो मैं आपको यही बोलूंगा कि फंडामेंटली जितने भी स्ट्रॉन्ग कॉइन्स एंड टोकन्स है वो आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा सा प्रॉफिट बनाकर देंगे, तो इसके लिए आप जरूर से उनको होल्ड भी करके रख सकते हो, ठीक है। तो I guess आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा। बाकी कोई भी डाउट है फिर कंफ्यूजन होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर भी जरूर से बता सकते हो। और मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।